कि अगे नमस्कर आज हम DAN कक्छा वारा के अढल दो आत्म एवम व्यक्तित के भाक तीन करेंगे के पहले के दो भागों में हमने आत्म संपोरथ्याय व्यक्तित संप्रथ्याय एवं व्यक्तित उपागमों का अध्यान किया है इस भाग में हम व्यक्तित मूल्यांकन को समझेंगे व्यक्तित मूल्यांकन हे तो मुख्य रूप से मनोमितिक परिक्षण आत्म प्रतिवेदन माप प्रक्षेवी तक्नीक और व्यावहार परक्विशलेशन का उपयोग किया जाता है मनो मितिक परिक्षंक पर पिछले अध्याय में चर्चा की है अब हम सेस विधियों की बात करेंगे आत्म प्रतिवेदन माप, सेल्फ रिपोर्ट मेजर्स आलपोर्ट ने कहा था कि किसी व्यक्ति के बारे में जानने का सबसे अच्छा तरीका है उससे उसके बारे में पूछना आलपोर्ट का यह द्रस्टी कौन आत्म प्रतिवेदन माप के उपयोग का कारण बना विभिन कथनों के संदर्व में व्यक्ति को अपनी भावनाओं के बारे में वस्तुनिस्त प्रतिवेदन देना होता है चलिए बात करते हैं कुछ प्रमोख परिक्षणों की सबसे पहले मिनेसोटा बहु पक्षिये व्यक्तित्व सूची मिनेसोटा मल्टिफेजिक पर्सनालिटी इन्वेंटरी एम एम पी आई इसमें 567 कथन होते हैं प्रयोज के लिए प्रतेक कथन के बारे में यह बताना होता है कि वह कथन उसके लिए सही या गलत है इन कथनों को दस उपमापनियों में विभाजित किया गया है अवसाद उपमापनी, व्यामोह उपमापनी, हिस्टीरिया उपमापनी, पुरसुत इस्तिरित उपमापनी आधी अगला परिक्षण है आईजिंक व्यक्तित प्रशनावली आइजिंक विटत्व प्रश्नावली में अंतर्मुक्ता और बहर्मुक्ता तथा सामबेगिक इस्थिर्ता और आस्थिर्ता दो विमाओं पर परिच्ण किया जाता था फिर बाद में आयजिंक ने तीसरी विमा मनस्तापिता को समिलित किया अगला परिक्षण है 16 व्यक्तित्व कारक प्रश्णावली कैटल द्वारा बनाया गया यह परिक्षण व्यापक रूप से व्यक्तित्व मूल्यांकन हेतु उपयोग किया जाता है यह परिक्षन सांख की विधी कारक विशलेशन पर आधारित है और कारक विशलेशन से प्राप्त 16 कारकों को इसका मूल आधार बनाया गया है इसके अंतरगत गोशनात्मक कथन दिये गए हैं इन कथनों की प्रती प्रयोज की अनुक्रिया प्राप्त की जाती है उच्च विध्याले हाई स्कूल इस्तर के विध्यारतियों पर इस परिक्षण को किया जा सकता है साथी साथ वयस्क व्यक्तियों पर भी इस परिक्षण को किया जा सकता है इस परिक्षण का उपयोग व्यावसायक निर्देशन में व्यापक रूप से किया जाता है आत्म प् पूछा जा रहा है तो हो सकता है कि आप सही उत्तर ना दें उधारन से मैं आपको समझाता हूं जैसे कि यदी मैं आप से पूछू कि क्या जूला में बैठने से आपको डर लगता है तो हो सकता है कि आपको डर लगता हो लेकिन आप बोल दें नहीं लगता है या यू मैं आप वस्त्विक अनुक्रिया देने की वजय गलत अनुक्रिया दे सकते हैं दूसरी समस्या है अनुमनन की अनुमनन की समस्या का मतलब है कि प्रश्ण की विशय वस्तू को समझे बिना उस विशय वस्तू से सहमत हो जाना हाँ अनुक्रिया सभी तरह के प्रश्णों के लिए दे देना इस तरह की समस्याओं से निपटने के लिए एक दूसरे तरह की तक्नीक हमारे सामने हैं जिसको हम प्रक्षेपी तक्नीक कहते हैं प्रक्षेपी तक्नीकों की कुछ विसेस्ताइं हैं जैसे कि यह अचेतन अभी प्रिर्णाओं और भावनाओं का मुल्यांकन करती हैं वह अचेतन अभी प्रिर्णाएं जिनके बारे में प्रयोज खुद जागरुक नहीं है आसनरचित उद्धीपक व्यक्तियों को अपनी भावनाएं एक्षाओं और आवश्यक्ताओं को प्रक्षेपित करने का मौका देता है व्यक्ति जिसका मुल्यांकन किया जा रहा है उसे मुल्यांकन के उद्देश या अंक प्रदान करने की विधी के बारे में नहीं बताया बोलते हैं यह बड़ा व्यापक रूप से उपयोग किया गया परिक्षण है इस परिक्षण में दस कार्ड होते हैं पांच कार्ड काले और सफेध होते हैं दो कार्ड लाल रंग के साथ होते हैं और तीन कार्ड रंगीन होते हैं यह कार्ड स्याही के धब्बों से बनाए गए इस परिक्षण को करने के लिए हम इसको दो भाग में संचालित करते हैं सबसे पहले निश्पादन उपयोक्त पर्फार्मेंस प्रॉपर इसमें हम स्याही का धब्बा दिखाते हैं वो कार्ड दिखाते हैं जिस पर स्याही का धब्बा होता है अभी एक स्क्रीन पर आपके साम हमने एक चित्र दिखाई दे रहा है इस चित्र में एक तरह का धबा दिखाया गया है यह एक कार्ड का प्रति रूप है तो पहले भाग में हम यह पूछते हैं कि आपको क्या दिख रहा है दूसरा भाग होता है inquiry section या फिर पूछताच भाग इसमें हम व्यक्ति से यह पूछते हैं कि आपको जो दिखाई दिया था वह क्यों दिखाई दिया था किस कारण से आपको वह दिखाई दिया था क्या निरधारक था इस तरह से हम इसकी आगे की scoring करते हैं इस प्रकार व्यक्ति के अचेतन मन में छुपी अभी प्रेरणाओं और आवश्यक्ताओं के बारे में हम जान पाते हैं इस श्रणी में अगला परिक्षण हैं कतनात्मक सम प्रत्यक्षण परिक्षण या इसको प्रसंग बोध परिक्षण भी कहा जाता है थेमेटिक आपरसिप्शन टेस्ट इस परिछन में 30 कार्ड होते हैं कार्ड पुरुष वर्ग महला वर्ग बालक वर्ग या बाली का वर्ग या फिर संयुक्त कार्ड हो सकते हैं अर्थात कुछ कार्ड ऐसे हैं जो बालक और बाली का दोनों के लिए उपयोग किये जा सकते हैं एक व्यक्ति है तो हम आम तोर पर 20 या 20 से कम कार्ड का उपियोग करते हैं इस कार्ड का उपियोग करने के लिए हम जैसा कि स्क्रीन में चित्र दिखाया गया है हम कार्ड दिखाते हैं और व्यक्ति से पूचते हैं कि इस चित्र के आधार पर आपको एक कहानी व्यक्त करनी है एक कहानी आपका वर्नन आपको करना है और कहानी के वर्नन में आपको तीन बातें जरूर बोलनी है कि इसमें क्या घटित हो रहा है इसके पहले क्या घटित हुआ होगा और आगे क्या घटित होगा और साथ ही साथ चित्र में बताये गए पात्रों के बारे में भी चर्चा करने के लिए कहा जाता है अगला परिच्छन है रोजिन विक का चित्रगत कुंठा परिच्छन इस परिच्छन में कुंठा उत्पन करने वाली इस्थिती में लोग कैसे व्यावार करते हैं इस बात को जानने के लिए कुछ ऐसे चित्र प्रस्तुत किये जाते हैं जिन में दो व्यक्ति होते हैं और पहले व्यक्ति के कारण से या कुछ परिस्थिती के कारण से कुंठित हो रहा होता है प्रयोज से पूछा जाता है कि चित्र में कुंठित व्यक्ति क्या कहेगा या उसकी प्रतिक्रिया क्या होगी इस तरह के परिच्छन से हम व्यक्ति की आक्रामक्ता वह वातावरण के प्र प्रक्षेपी की श्रेणी में अगला परिक्षण है वाक्य समापन्परिक्षण और वाक्य पूरती परिक्षण में हम प्रयोज को कुछ ऐसे वाक्य देते हैं जो पूर्ण नहीं होते हैं प्रयोज जिसे ये कहा जाता है कि इन वाक्यों को पूरा कीजे जैसे मेरे पिता खाली छोड़ दिया अब प्रयोज को आगे इसके आधार पर एक वाक्य वनाना होता है वह यह भी कह सकता है मेरे पिता अच्छे इंसान है मेरे पिता बड़े ही क्रोधी व्यक्ति है या मेरे पिता मुझे प्रेम करते हैं यह उसको अपने अनुभव के आधार पर कहना होता है मेरी मा की अच्छी बात खाली स्थान छोड़ दिया हमने मुझे भय है या फिर किसी और वाक्य को हम अधूरा छोड़ देते हैं और प्रयोज उसको पूर्ण करता है प्रयोज वाक्य को कैसे पूर्ण करता है उसके आधार पर हम उसके व्यक्तितों का आकलन या मुल्यांकन करते हैं इस व्रणी का हमारा अगला परीक्षण है व्यक्तांकन परीक्षण ड्रा अपरसन टेस्ट इस परीक्षण में हम प्रयोज जिसे कहते हैं कि वह किसी व्यक्ति का चित्र बनाए एक कागज और पैंसिल दे दिया जाता है और कहा जाता है कि वह व्यक्ति का चित्र बना लेता है तो उसको विपरीत लिंगी व्यक्ति का चित्र बनाने को कहा जाता है और इसके उपरांत उस व्यक्ति के बारे में एक कहानी लिखने को कहा जाता है व्यक्ति ने चित्र किस तरह का बनाया है उसके आधार पर हम उसके व्यक्तित्त का मुल्यांकन करते हैं उसने चहरा किस तरह से बनाया है चेहरे का लोप तो नहीं कर दिया है चेहरे को गर्दन के साथ किस तरह से जोड़ा है चेहरा और शेस शरीर के बीच का अनुपात कैसा है इन सारी बातों के आधार पर हम उसका मुल्यांकन करते हैं तो इस तरह से इन प्रक्षेपी तक्णिकों के माध्यम से हम व्यक्तित को समझ सकते हैं जान सकते हैं और जिस व्यक्ती का हम परिक्षण कर रहे होते हैं उसे यह पता भी नहीं चलता कि किस बात का परिक्षन किया जा रहा है इसलिए वह अपनी कोई भी बात मनोवैज्ञानिक से छेपा नहीं पाता है कैसे कोई व्यक्ति ये बात छेपा पाएगा कि मुझे इस कार्ड में स्याही के धब्बे में क्या देख रहा है क्योंकि आपको जो देख रहा है वो सिर्फ आपको देख रहा है और आपको किस कारण से देख रहा है ये भी आपको बताना होता है तो इसका कोई अर्थ व्यक्ति नहीं लगा पाता है और सही सच्ची अनुक्रिया देता है जिससे एक कुशल मनोवैज्ञानिक उसका मूल्यांकन कर पाता है चलिए अब हम लोग बात करते हैं ब्याओहार परक विशलेशन की ब्याओहार परक विशलेशन में कुछ तकनीकें समिलित होती हैं सबसे पहले है साक्षातकार विधी साक्षातकार दो तरह से हम लोग कर सकते हैं पहला है आसनरचित साक्षातकार और दूसरा है सनरचित साक साक्षातकार में हम प्रयोज के सामने कुछ इस तरह के प्रश्ण रखते हैं जिसमें वह मुक्त होता है अपनी अनुक्रिया देने के लिए जबकि सन्रचित साक्षातकार में उसे निरधारत striving की नुक्रिया ही वह दे सकता है lot कई जगह पर तो यह सीमा होती है कि हाँ या ना जैसी अनुक्रियां उसको देनी होती है इश्रणी में अगली तकनीक है प्रेक्षण प्रेक्षण में यह आवश्यक होता है कि किसी प्रशिक्षित व्यक्ति द्वारा ही प्रेक्षण किया जाए जिस व्यक्ति का हम मूल्यांकन कर रहे हैं वह अपने परिवार के व्यक्तियों के साथ अपने अतिथियों के साथ या वातावरण में किस तरह की अंतक्रिया कर रहा है किस तरह का व्यावार कर रहा है इसका प्रेक्षण किया जाता है तो एक कुषल pili pH अच्छी तरह से व्यावार का प्रेक्षण कर सकता है। मुल्यांकित किये जाने वाले व्यक्ति को अच्छी तरह से जानता है या उसने जादा उसके साथ समय व्यतीत किया होता है जो उसके व्यक्तित को समझता है तो इस तक्नीक में जो व्यक्ति उस व्यक्ति को अच्छी तरह से जानता है जिसका मूल्यांकन हम कर रहे हैं उससे हम उसकी योगताओं या उसकी व्यक्तित विशेष्टाओं के बारे में निर्धारण करने के लिए कहते हैं हाला कि इस तरह के व्यक्तितों आकलन की विधी में कुछ सीमाएं हैं जैसे कि किसी अनुकूल या पृतिकूल विशेशक से प्रभावित हो जाना इसको हम लोग हालो एफेक्ट के रूप से भी जानते हैं जैसे एक कोई ट्रेट की वह बुद्धिमान है उस एक ट्रेट से व्यक्ति प्रभावित होकर बाकी सारे व्यक्तितों के विशेश्ताओं के बारे में कुछ इस तरह से व्याक्षा कर सकता है या इस तरह से निर्धारण कर सकता है जो की सही नहीं है दूसरे तरह की समस्या या सीमा इस विधी में हैं वह है कि व्यक्ति छोर इस्थितियों का आकलन नहीं कर रहा है, सिर्फ मध्य पर करता है, इसको उधारण से समधते हैं, जैसे एक व्यक्ति का का नामक एक व्यक्ति बुधिमान है, आपको एक से लेके पाँच तक के अंक दे एक और पांच जैसे छोर को छोड़ दें और सिर्फ मध्य में ही वह प्रतिक्रिया देते रहें साथी साथ यह संभावना भी है कि कुछ जो आकलन करने वाले व्यक्ति हैं वह मध्य को छोड़ दें और सिर्फ एक्स्ट्रीम छोड से संबंधित या तो पूरी तरीके से सकारात्मक या पूरी तरीके से नकारात्मक अनुक्रिया दें इसके बाद अगली तकनीक है नाम निर्देशन नॉमिनेशन नॉमिनेशन तकनीक तब इस्तिमाल की जाती है जब हमारे सामने एक समूह उपस्थित होता है और समूह में व्यक्तियों के व्यक्तित्त का हमें आकलन या मुल्यांकन करना होता है समूह के व्यक्तियों से कहा जाता है कि समूह में जितने व्यक्ति हैं उन में से एक या अधिक व्यक्ति का आप चैन कर लीजे वो चैन आप किसी एक खास कारे के लिए कीजिए हो सकता है वो खेल है या फिर अध्यन है या फिर कोई अनिक्रिया है तो इस तरह से अलग-अलग के द्वारा अलग अलग लोगों का चैन किया जा सकता है इस आधार पे हम यह समझ पाते हैं कि उस समूह के अंदर किसी एक व्यक्ति की कितनी स्विकारेता है या उसको कितना पसंद किया जा रहा है तो यह व्यक्तित मुल्यांकन हे तु नॉमिनेशन भी धी है अगला परिच् इस तरह के परिक्षणों में जिस व्यक्ति का मुल्यांकन किया जा रहा होता है उसको एक इस्थिती दी जाती है उस इस्थिती में क्या वर्ताव हो सकता है क्या उचित निर्णे हो सकता है इसका निरधारन उसे करना होता है इस संदर में सबसे प्रचलित इस्थिति परक दवाव परिक्षण है सिट्वेशनल स्ट्रेस टेस्ट के रूप में जिसे जाना जाता है दवाव पूर्ण परिस्थिति में व्यक्ति का क्या ब्योहार होगा इसके आधार पर उसका आकलन किया जाता है तो इस तरह से आज हमने व्यक्तित्त के मूल्यांकन करने के बिभिन परिक्षणों के बारे में जाना ये परिक्षण हमने तीन श्रणियों के परिक्षणों के बारे में जाना जो की आत्मत प्रतिवेदन माप प्रक्षेपी परीक्षण और व्यावहारात्मक विश्लेशन परीक्षण थे धन्यवाद झाल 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 झाल